Connotations का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Connotations का वैसे तो मतलब होता है किसी चीज़ का अर्थ, लेकिन इसमें थोड़ा सा फ़र्क होता है, वो मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। Connotations refers to the emotional, cultural और secondary associations and meanings that are attached to a word, phrase और symbol beyond its literal और प्राइमरी डेफिनेशन। यानी कि कोई भी शब्द ऐसे होते हैं जिनका प्राइमरी मतलब कुछ और होता है, लेकिन किसी अलग कल्चर में या किसी अलग सोसाइटी में, एसोसिएशन में उनका कुछ अलग मतलब हो जाता है, अलग मतलब निकाल लिया जाता है या उनसे कुछ ऐसी चीज़ें जुड़ जाती हैं जिसका अर्थ कुछ और ही बन जाता है, तो उसको Connotations कहते हैं। Connotations can be positive, negative और neutral and they are often influenced by personal experiences, cultural contexts and historical usage. यानी कि Connotations जो है वो पॉजिटिव भी हो सकती हैं, नेगेटिव भी हो सकती हैं, न्यूट्रल भी हो सकती हैं, पर्सनल एक्सपीरियंसेस से भी हो सकती हैं, कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में भी हो सकती हैं या हिस्टोरिकल यूसेज से भी हो सकती हैं। They can significantly impact the way language is understood and how it evokes feeling and perceptions. यानी कि Connotations जो है अलग-अलग कल्चर में अलग-अलग होती हैं और इनका एक अलग ही फीलिंग वो कई बार देते हैं। यानी कि जैसे हम एक वर्ड की बात करें कि वर्ड जो होम है वो एक पॉजिटिव आपको कंफर्ट देता है, सिक्योरिटी देता है, बिलोंगिंग देता है। मतलब होम, जब हम घर का नाम सुनते हैं तो हमें एक अजीब सा सुकून हमें महसूस होता है। इसी तरीके से जब हम सांप का नाम सुनते हैं तो हमें डर सा लगता है या एक उसका जो जहर है या एक नेगेटिव हमारे अंदर कॉनोटेशन आती है। इसी तरीके से अगर हम देशभक्ति की बात करते हैं तो एक अलग जज्बा, एक अलग चीज़ हमारे अंदर फील होती है। तो इन सब चीज़ों को Connotations कहते हैं। यानी कि किसी शब्द का अर्थ के साथ जुड़ा हुआ जो अलग से भावना है उसको उसकी कॉनोटेशन कहा जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।